इन दौर के बाद अब रतलाम की सरकारी मेडिकल कॉलिज से रेगिंग का वीडियो सामने आ गया है जिसमें हॉस्टल में जूनियर्स को कतार में खड़ा कर सीनियर्स रेगिंग ले रहे हैं सीनियर्स अपने जूनियर्स को थपर मारते हुए नजर आ रहे हैं इतना ही नहीं, मौके पर पहुँचे बॉर्डन टॉक्टर अनुराग जैन से भी सीने स्टुडेंट्स बत्तमीजी करते हुए दिख रहे हैं रैगिंग रोकने पर सीने स्टुडेंट्स ने उन पर शराब की बॉतले फेकी, गनीमत रही की बॉतले वॉर्डन को नहीं लगी जिसका वीडियो वारल होने के बाद बवाल मच किया है बताया जा रहा है कि ये वीडियो जिस छात्र ने बनाया है उसने इसके शिकायत कॉलिज प्रवंधन के साथ साथ दिली तक कर दी है वही वीडियो वारल होने पर मेडिकल कॉलिज मेनेजमेंट ने भी संग्यान लिया है और इस मामले में अनुशासन समिती को जाज के लिए कहा है मामले में अनुशासन समिती का कहना है कि जो भी इसका दोशी होगा उसे कड़ी सजा मिलेगी पूरे मामले पर कॉलिज के प्रोफेसर और फिजियोलोजी के हेड डॉक्टर जगदीश ने बताया के ठाइस तारिक को मेल मिला था जो बच्चे इसमें दोशी पाए गए हैं उनके खिलाफ सक्त कारवाई के लिए कहा गया है कमेटी ने रिक्वेस्ट की है कि दोशी बच्चों को हॉस्सल से हमेशा के लिए निश्कासित कर दिया जाए इसके अलावा सभी छात्रों को छे महीने के दिर सिस्पेंड किया जाए पुलिस कारवाई के लिए भी हम सोच रहे हैं दो महीने पहले भी एक कंप्लेन आई थी बच्चों ने मामले में मेल में बताया कि उनके साथ मारपीट और डराने धमकाने की घटनाए होती है हमारे कानून की परिदी में भी आता है कि रैगिंग पूरी तरह से बैन है रैगिंग कहीं भी किसी भी तरह से स्विकारोग नहीं है मैंने कहा कि उस पूरे की जाज करके क्योंकि वीडियो केवल घटना को पदरशित नहीं करता यदि इस तरह के कहीं भी घटना हुई है तो वो स्विकारोगी नहीं है और निश्चत रूप से कारवाइक की जाएगी। मैं दो वाते कहना चाहता हूँ कि मेरे आने के बाद मैंने लगातार ये प्रयास किया कि युनिवर्सिटी की वर्किंग हम सुचारू करें। ये बास सही है कि व्यवस्थाएं ठीक नहीं थी इसलिए हमने वी सी को भी हटाया। मेर और जूनियर स्टुडेंस के साथ पूस्ताज की गई। और घटना स्थल को देखा गया। अब स्टुडेंस के बयान लिये जाएगे। बाद में दोश्यों के खिलाफ कारवाई की जाएगी। इससे पहले मई में भी इसी मेडिकल कॉलेज पे रैगिंग की घटना सामने आई थी। तब कुछ छात्रों को कॉलेज से साथ दिन के लिए बाहर का रास्ता दिखा दिया गया था। अब देखना होगा कि ऐसी घटनाओ पर कब तक लगाम लगेगी।